हेलो गाइज, गुड मॉर्निंग, आज है 23rd June and Saturday है आज, तो आज मैं व्लॉगिंग विसले कर रही हूँ क्योंकि मैं आज लगवाने जा रही हूँ मेरा 1st COVID vaccine का dose और मैं COVID-19 vaccine लगवाने वाली हूँ, इंती ऑफिस से हमें slot मिला है तो हम महीं जाएंगे लगवाने के लिए and मै आज व्लॉगिंग विसले कर रही हूँ, तो आप लोगों को इंफ्लॉएंस करने के लिए मैं आज व्लॉगिंग कर रही हूँ, हर डिटेल मैं आपको दूँगी, इचने अवर्टिंग आप से शेयर करूँगी, तो मेरे साथ इस व्लॉग में बने रही है, अभी आरोशी क्लास क्टार्ट होने वाली है, देन उसके बाद में खाना वाना बनाओंगी, फिर हम लोग निकल जाएंगे वैक्सिन लगवाने के लिए, तो चली मूलते हैं फिर आप से, और यहाँ पर चल रही है, और यहाँ पर चल रही है, उसके पापार उसको क्लास कर रहे हैं, तो यह चीज़ें तो आपको रखनी पड़ेगी बैग में, तो मैंने पानी बोटल लिये, सैनेटाइजर, टिफें, हैंकी, वाइप्स, और अब यह सब मैं इस बैग के अंदर रखोंगी, तो कराब यह बच्चिक साथ ट्रैवल करें तो इन चीज़ें को बिलकुल मद भू तो चलिए वहाँ चल के आप से मिरने हैं कि अच्छा लग रहा है कि यहां प्याम अरुष मस्ती कर रहा है अपने पापा के ओपेस में में वहां पर कुछ में साथ हो गया था कि मैं कंडिशन में नहीं थी वेक्सिनेशन लगाने के वाद कुछ रिकॉर्ड करने के लिए तो क्या हुआ था को मैं आपको घचल के बताऊंगी ही गाई तो वी अरव भैक हो राव काफी पढले आगए थे फिर लगों को नहीं खूना खाया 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 खुप काया ठी पर मेरे साथ ही। तो हुआ है कि अग्सायाता था तो मेरे साथ फ़ह परके में थे देख शाएंटी खाया था क्यों के मुझ अपम झेलें अर्ट करु कि अपना खाना बनाया तो काफी लेट हो गया था और खाना मैंने ब्रेग फास मेने भूत कम किया था तो इस वज़े से जैसी मुझे इंजेक्शन लगा दर्द बिल्कुल नहीं होता इंजेक्शन मैं जो मैं सोच कर थी ती ने कि इतना बुदु परीके से वो लगाते हैं कित तो जैसे ही इंजेक्शन मेरे अंदर गया उसे टाइम से मेरे कान सुन हो गया मुझे सुनाई देना बंद हो गया बिल्कुल भी और फिर थोड़ी दिर क्या हुआ कि इंजेक्शन लगा होगा तो उसके बाद वो लोग ने बोला कि 15 मिट आप आप अब्जरवेशन में वहां स आपको के सामने अंधेरा आओ गया बिल्कुल अंधेरा और मुझे अब चक्कर आ रहे कि मैं बस गिरने ही वाली थी बेहोश हो के बट मैं चेर का सारा लेकर बैड गई फिर वो सब लोग आया डॉक्टर वगेरा की क्या हो गया फिर उन्होंने मुझे एक मैडिकल के उनिट अब ले गए बैड पर लेटाया मुझे और फिर सब लोगोंने बीपी चेक किया और चेक किया अपने नाश्ता सही से नहीं किया इसलिए आपको चकर आए क्योंकि ना इजेक्शन होता है वो काफी गरम होता है तो बॉडी में जाता है ना तो अगर हमने कुछ खाया वया न होता है कमजोरी होती है तो ऐसी फेरफेक्ट दिखाता चकरवकराने का तो मेरा सला आप से यह है अगर आप वैक्शन लगवाने जाए तो प्लीज अच्छे से पेट भरके खाना खाके जाए नोंने बोलाए कि आपको धाइलिटर पान तो मिनिमम पीना ही है दिन भर में और हैड़क हो सकता है फीवर आसकता है और फीवर आने पर केवल और केवल पैरसिटमोल खाना है पोसिन नहीं खाना है बिल्कुल भी प्रोपर जो पैरसिटमोल लिखा होता ना टेबलेट की पर बस वही खाना है वो कॉम्दिनेशन वारी टेबलेट नहीं खाना है बिल्कुल तो यह सब नोने में समझाया था तो आप लोग भी धियान रखिएगा अगर आप एक्सिन करवा रहे हैं तो फिर फीवर आने पर पैसे चमॉली खाईए और वो भी 100 डिग्री से उपर फीवर आए तभी 100 डिग्री से कम वाले फीवर पर बिल्कुल भी टैबलेट वगेरा नह अरुष मत रखो हाप पर हाथ यह स्नैक्स अपने साथ रख के लिजाए मान लीजिए को चकरव कराएं तो फिर आप खा सकते हैं चौकलेट हो तो बहुत अच्छी बात है चौकलेट आपको इंस्टेंट एनर्जी देता है तो आप वह भी लेके जा सकते हैं अपने साथ एन ज्लडी जग और पापा की आफिस में काया था तो मंझे उधर पानी विद ग गया तो पानी अगया मेरे पास तो घीली घृ गास थिए तो मिं धूरु आतियां प्थे के पास साथ आया एक पानी तो मंझूरा दिया जो गाइस थांस के नहीं और यह मुमा का प्लाइंकेट है और यह दो नहीं प्लाइंकेट है और यह दिखो सफाय करो अपने बैट की आपने क्या हलका के रखा हुआ है ओके कर देना अरुप आउड का अरुफ good job药 अरश very good yes your bed is very clean good job药 मोड पर यसलету clap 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 for yourself very good अरुछा को subscribe subscribe आप भी नहीं खेल सकते मामा कॉंजेक्शन लगा हुआ है ना भाग नहीं सकते हाइडन सीख खेलना है जॉप टीवी बंद करो गोगो स्विच आप टीवी गो तब खेलेंगा हाइडन सीख चलो बंद करो टीवी ओके तो पहले कौन चुपेगा मैं ओके तो मैं काउंट करूँ आप छूपना ठीक है लाइं टू ट्री फोर फार सेख सेवन एक नाइन टैन लेवन मैं आ रही हो ओके यह आरुश कहां गया वेर इस आरुश कहां जा रही है यह अरुश कहां हो तुम यहां पर तो हो नहीं कहां से आवाज आ रही है यह लेट मी चेक कहां से आवाज आ रही है यह बातरुम में बातरुम से आवाज आ रही है बातरुम में तो कोई नहीं है तो कहां से आवाज आ रही है यह yeah I found you I found you I found you come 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 Arush no cheating come yeah yeah I won I won I don't count Karo mama should be okay 1 2 3 4 5 6 7 9 7 4 5 7 7 8 8 9 9 10 10 11 11 11 12 12 12 12 12 13 13 13 13 13 16 कल मैंने कोई भी शूट नहीं किया वैक्सिन के बाद शाम को आपने देखा था अरुशन वरा खेला था तो कल शाम को हम लोग बिल्कुँ ठीकते कोई साइड इफेक्ट नहीं थे वैक्सिन के बढ़िया सब को चल रहा था और हम बहुत खुश हो रहे थे कि चल अच्छा में क अच्छा में काफी जलन हो रही थी मुकर टेस्ट चला गया था तो यह सब हो रहा था बट हलका फीवर था तो जदह हमने परसितमल वगरा कुश नहीं ली नॉर्मल हमारी बॉड़ी को फाइट करने दिया वैक्सिन की जो वाइरस हो तो उसके अंदर डेड़ वाइस जलते ह दूसरे मैं नैश्रली जब पॉड़ी फाइट करती है तो जादा च्छे अंटी बॉड़ी बनती है इसलिए हमने नैश्रली फाइट करने दिया बट हाँ अब शाम होते होते हम दोनों का फीवर ठीक होने लगा है और अब कुछ भी जादा से तकलीफ नहीं है हम लोगों को शाम होते तक सब कुछ थी हो गया में किते घंटे चला था सुबह से लेकर शाम को छे साथ वज़े तक हमारा था अभी रात के बज़ रहे हैं नो तो अभी हम लोग बिल्कुल ठीक है सारे सिंटम्स चले गए हैं थोड़ा बहुत आँखों में जलन है बट वो भी जेलने ल लोगों को इसलिए अगर आप हम लोग की तरह हैं जो अकेले भी रह रहे हैं फैमली से दूर अपनी और आपको छोटा बच्चा है तो प्लीज दोनों जन्हें साथ में वैक्सिन मत लगवाईए एक करके लगवाईए अब हमने स्टुश लिया है कि हम नेक्स्ट डोस होगा हो एके करके लगवाएंगे के खकते के गैब में ताकि एक अगर बीमार पड़े दूसरा आरोश का ख्यार रख सके एंड दूसरी बात यह कि हाद में स्वेलिंग थी और पैन था काफी जादा मुझे काफी जादा पेन था क्योंकि आरोश बूतिन बाद दवा दिया था मैं आपे जिकाई करते रहें आइस पैक से एंड रातों कभी भी जहां पर आपको वैक्सिन लगा है उसकी तरफ करवट लेके बिल्कुल मत सोईएगा दूसरी तरफ करवट लेके सोईएगा दू दिन की बाते दर्ठीक हो जाता है तो बस यह सब दियान रखिएगा पाने को प पाने के लिए थोड़ा कुछ होना भी पड़ता है तो यह आप लोग भी वैक्सिन लगवा सकते हैं काफी सेफ है कोई ऐसा साइड एफेक्ट नहीं है उसका हम लोगों पर आया एंड बिल्कुल भी दर्द नहीं होता जितना मैं डर रही थी जो मैंने प्रोसेस देखा है ल जल्दी जल्दी ताकि हम सब लोग इस बीमारे से फ्री हो सकें और बहुत परेशान हो लिए दो साल तक हम सोच रहे हैं 2022 हम सब लोग का अच्छा रहे है इसलिए जल्दी जल्दी वैक्सिन लगवाई है ताकि हम जो नॉर्मल लाइफ थी हमारी पहले वापिस उसकी तरफ आ सकें तो मैं अपना व्लोग यहीं एंड करती हूँ फोप आप लोगों को अच्छा लगा होगा और आपको पसंद आया हो मेरा वीडियो तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और सब्सक्राइब करना मत भूलेगा मैं चनल को आगे मैं ऐसी इंफोमेटी वीडि